Hello everyone, welcome to Akhilpriya classes. मैं हूं प्रियंका अखिलेश दीक्षित और जैसे कि हम class 8 का chapter number 7 conservation of plants and animals कर रहे थे, जिसमें हमने डिस्कस किया था डिफॉरेस्टेशन क्या होती है, उसके क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, और साथ ही हमने डिस्कस किया था कि कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जो हमारे गवर्नमेंट्स ने बनाए हैं। सो, आज उन्हीं प्रोटेक्टेड एरियाज में से हम wildlife sanctuary और national park के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में हम ऑलरेडी अपनी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। सो, अगर आप मेरे चैनल पे conservation of plants and animals यानी कि चैप्टर 7 ऑफ class 8 के अदर टॉपिक्स देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल की playlist में जाकर class 8 conservation of plants and animals के playlist को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic. So wildlife sanctuary. So wildlife sanctuary क्या होता है ये हमने डिस्कस किया था कि ये एक तरह से क्या है, प्रोटेक्टेड एरियाज है जहाँ पर क्या किया जाता है, एनिमल्स को प्रोटेक्शन दी जाती है, उन्हें सुटेबल कंडीशंस दी जाई, जाती है, लिविंग कंडीशंस, ताकि वो इजीली कंफर्टेबली ग्रो कर सकें और रह सकें। उनको जो नेचुरली कंडीशंस चाहिए वो उन्हें सारी प्रोवाइड की जाती है। और यहाँ पर क्या होता है, wildlife sanctuary में किलिंग और कैप्चरिंग एनिमल, मतलब कि एनिमल्स को पकड़ लेना, कैप्चर करना, उन्हें किल करना बिल्कुल स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होता है wildlife sanctuary में। और अगर ऐसा कोई भी इंसान करता पाया गया सो क्या होता है, पनिशेबल होता है। Okay, so wildlife sanctuary क्या है, ऐसा प्रोटेक्टेड एरिया है, प्रोटेक्शन एरिया है जहाँ पर क्या किया जाता है, हमारे जो एनिमल्स हैं उन्हें प्रोटेक्शन दी जाती है, प्रोटेक्शन के साथ में उन्हें सारी सुटेबल लिविंग कंडीशंस दी जाती हैं ताकि वो इजीली रह सकें। और इसके साथ ही हमने डिस्कस किया था कि वाइल्ड लाइफ, अ, जो सेंचुरी होती है उसमें क्या है कि ये as compare to national park, uh, area wise कम होती है और इसमें क्या है, इतनी रिस्ट्रिक्शन नहीं होती। रिस्ट्रिक्शन इतनी नहीं होती इसलिए क्या है, आसपास के जो आदमी होते हैं, पीपल होते हैं, ग्रुप ऑफ एक्सटर्नल पीपल क्या होता है, इसमें इन्वॉल्वमेंट कर देते हैं। जैसे कि पीपल क्या करते हैं, इन सेंचुरी में आकर उन्हें अलाउड भी होता है कि वो ग्रेजिंग कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं मेडिसिनल, अ, प्लांट्स को, और साथ ही वो कलेक्ट कर सकते हैं फायरवुड और जो भी उन्हें यूज़फुल, अ, मटेरियल जो मिलेगा, अ, जंगल से, वाइल्ड से, वो यूज़ कर सकते हैं। सो उनका जो है अलाउमेंट होता है कि वो आ जा सकें। सो इफ़ इन केस कि उनको अगर ज़्यादा मतलब अतिक्रमण हो गया, यानी कि एनक्रोच हो गया, पीपल के, अ, का मतलब, अ, एक्सटर्नल ग्रुप ऑफ पीपल का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा हो गया, उसकी वजह से क्या हो जाएगा, हमारे जो एनिमल्स होंगे उनको भी खतरा हो जाएगा। ठीक है, तो क्या होगा, उनके अतिक्रमण की वजह से they will get destroyed. So I hope कि आपको समझ आ गया होगा wildlife sanctuary. So next हम करते हैं हमारा national park.
सो national park में क्या है कि national park में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे कि ये एरिया वाइज जो है wildlife sanctuary से ज़्यादा बड़ा होता है। यहाँ पर क्या होता है, परमिशंस जो है, या हम ये कह सकते हैं कि एक्सटर्नल पीपल की जो इन्वॉल्वमेंट है वो बिल्कुल ही प्रोहिबिटेड होती है। सो, इसमें क्या है, national park में हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने क्या किया है, प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया है ताकि वो टाइगर्स की स्पीसीज को प्रोटेक्ट कर सकें, उन्हें कंजर्व कर सकें। सो, ऐसा क्यों किया गया? सो, जो प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया है गवर्नमेंट ने, उसका जो ऑब्जेक्टिव है, उसका ऑब्जेक्टिव है ताकि टाइगर्स की सर्वाइवल को इंश्योर किया जा सके और साथ ही साथ मेंटेन किया जा सके टाइगर की पॉपुलेशन को। सो, अभी हम डिस्कस करेंगे, आप लोग देखते हैं कि टाइगर्स के जो स्किन है और उसके फर हैं उसको क्या किया जाता है, मार दिया जाता है, शिकार किया जाता है, हंट करके उनकी स्किन को उतार लिया जाता है और बहुत ही एक्सपेंसिव उन्हें बेचा जाता है। सो, ये क्या है, एक तरह से अवैध शिकार माना जाता है। सो, इसलिए क्या होता है, धीरे धीरे इनका क्या हो जाता है, नंबर कम हो जाता है। सो, टाइगर्स की प्रोटेक्शन के लिए हमारी सरकार ने क्या किया है, प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया है, जिसकी वजह से हम टाइगर्स को बिल्कुल भी हंट ना करने दिया जा सके हंटर्स को, और उन्हें सर्वाइवल को इंश्योर कर सकें, उनके मेंटेनेंस कर सकें, उन्हें ग्रो कर सकें और उन्हें रिप्रोड्यूस करने के लिए पूरा नेचुरल हैबिटेट और कंडीशंस जो है वो टाइगर्स को दी जा सकें। सो, ये हमारे नेशनल टाइगर जो लॉन्च किया था उसका, उस प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव है। साथ ही आप एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी पॉइंट है कि सतपुरा टाइगर रिजर्व है जो हमारे इंडिया में, उसमें एक यूनिक क्वालिटी है। वो यूनिक क्वालिटी क्या है कि इसमें सिग्निफिकेंट इंक्रीज हो रहा है पॉपुलेशन ऑफ टाइगर्स का। अब टाइगर्स का इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ये ये शो कर रहा है कि वहाँ पर जो है टाइगर्स को बहुत ही अच्छे से प्रोटेक्शन दिया जा रहा है, उनका मेंटेनेंस का जो काम है वो अच्छे से किया जा रहा है, तभी तो उनके टाइगर्स की पॉपुलेशन में क्या हुआ, इंक्रीज। ओके, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। और साथ में अब हमारे पास जैसे कि हमने भी पीछे पढ़ा था एंडेमिक स्पीसीज, एंडेमिक स्पीसीज में हमने क्या पढ़ा था कि कुछ ऐसे स्पीसीज होते हैं प्लांट्स और एनिमल्स में जो कि पर्टिकुलर एरिया में ही पाए जाते हैं। सो, आज हम बात करेंगे एंडेंजर्ड एनिमल्स की। सो एंडेंजर्ड एनिमल क्या होते हैं? Animals whose numbers are diminishing to a level that they might face extinction. अब जैसे कि अगर हम प्रोजेक्ट ना लाते, ये टाइगर को कंजर्वेशन करने के लिए हम, हमारा जो गवर्नमेंट है कुछ भी रूल ना अपनाते, कोई भी पॉलिसीज़ ना आती, तो क्या होता, धीरे धीरे हंटर्स क्या करते, टाइगर्स को मारते जाते और उनका नंबर धीरे धीरे क्या हो जाता, कम होता जाता, और इस तरह क्या है वो बिल्कुल ही स्पीसीज एक्सटिंक्शन की तरफ चली जाती और धीरे धीरे फिर क्या है वो स्पीसीज ख़त्म हो गई। जैसे कि आप और मैं आज सिर्फ डायनासोर का नाम ही सुन रहे हैं, उसकी फ़ोटो देख सकते हैं, उसके अलावा हम लोगों ने किसी ने उसे लाइव में, ज़ू में या national park में नहीं देखा है। क्यों? क्योंकि वो एक्सटिंक्ट हो चुकी है वो पूरी ही स्पीसीज। सो ऐसे एनिमल्स जिनको क्या है धीरे धीरे जिनका नंबर डिमिनिश हो रहा है, कम हो रहा है धीरे धीरे, और वो एक्सटिंक्शन के लेवल पर हैं। सो इस तरह के एनिमल्स को क्या बोला जाता है? एंडेंजर्ड एनिमल्स इसके बहुत सारे एग्जाम्पल आपके एनसीईआरटी में दिए हैं, जैसे कि वाइल्ड बुफेलोज हैं, बारहसिंगा हैं, ये क्या है एक तरह से एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं। और यहाँ क्या होता है कि हम क्यों दे रहे हैं national park में प्रोटेक्शन क्यों दी जा रही है? क्योंकि जो सर्वाइवल होता है टाइगर्स का या अदर वाइल्ड एनिमल्स का, वो डिफ़िकल्ट हो जाता है। क्यों डिफ़िकल्ट हो जाता है? Because of the disturbance in their natural habitat अब क्या है नेचुरल हैबिटेट में अगर उनको जो हमारा मैन है, हमारे ह्यूमंस हैं, वो क्या करते हैं? डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं। डिस्टर्बेंस क्रिएट करने से उनके नेचुरल हैबिटेट में परेशानी होती है और उनका, और हम जैसे लोग क्या करते हैं? पोचिंग करते हैं, हंटिंग करते हैं, ग्रेजिंग करते हैं, तो जिसकी वजह से क्या उनके नेचुरल हैबिटेट में छेड़खानी की वजह से उनकी एक्सटिंक्शन होने का भी खतरा रहता है। सो I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। सो, उसके साथ ही national park की हम डिस्कस कर रहे थे, तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ जो है national park में बिल्कुल भी अलाउड नहीं होती हैं, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होता है ये area for the external group of people, जैसे कि ग्रेजिंग, पोचिंग, हंटिंग यहाँ पर बिल्कुल भी अलाउड नहीं होता है। ग्रेजिंग क्या कि जो नॉर्मल पेट्स होते हैं आप उन्हें चारा खिलाने पशुपालन के लिए वहाँ पर नहीं लेके जा सकते हैं। पोचिंग, पोचिंग का मतलब होता है कि बहुत सारे लोग क्या है घूमने गए और घूमने गए लेकिन उन्हें मौका ही मिलते उन्होंने क्या किया, टाइगर को या अदर वाइल्ड एनिमल्स को हंट कर लिया। सो, वो क्या होता है पोचिंग। अब यहाँ पर हंटिंग, हंटिंग जो specially for the purpose of hunting गए हैं वो हो गया हंटिंग। सो इस तरह की जो ग्रेजिंग है, पोचिंग है, हंटिंग है, ये सब क्या है national park में बिल्कुल भी अलाउड नहीं होता है। और आप ये भी देखते होंगे कि जो स्मॉल एनिमल्स होते हैं लाइक स्नेक हो गया और फ्रॉग हो गए, लिजार्ड हो गए, बैट्स, आउल्स, ये सब क्या है स्मॉलर इन साइज हैं, तो स्मॉल एनिमल्स जो होते हैं उनको ज़्यादा खतरा है कि वो जल्दी ही एक्सटिंक्ट हो जाएं as compare to big animals. Bigger animals क्या होते हैं इजीली आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। बिगर एनिमल्स क्या करते हैं, छोटे छोटे जो एनिमल्स हैं उनको क्या कर लेते हैं, वो खुद ही खा लेते हैं। तो जो स्मॉल एनिमल्स हैं उनको ज़्यादा खतरा है कि वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। वो कौन कौन से होते हैं, जैसे कि हम लोग, हम हमारे जो ह्यूमंस हैं वही किल कर देते हैं। सो किलिंग ऑफ स्नेक्स हो गया, फ्रॉग, लिजार्ड, आप देखते हैं कि आपके घरों में सब क्या होता है, स्नेक्स क्या करता है अदर जो छोटे छोटे एनिमल्स हैं उनको खा लेता है, फ्रॉग इसी तरह अदर इंसेक्ट को खाता है, लिजार्ड जो होती है आपके अपने घरों में भी आपने देखी होगी कि वो बहुत सारे इंसेक्ट जो है खा लेती है, बैट्स हैं, इसी तरह सारे जो छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक जो हमारा इकोसिस्टम में चेन बना हुआ है उसको मेंटेन करते हैं। सो, अगर हम इनको किल करते रहेंगे तो हमारे लिए क्या है, एक हार्मफुल जो है वो इफेक्ट निकल कर आएगा। इनका साइज़ भले ही स्मॉल होता है, स्मॉलर इन साइज़, बट इनका रोल जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है इकोसिस्टम में। सो इकोसिस्टम क्या होता है आपके मन में आ रहा होगा। इकोसिस्टम क्या होता है, plants and animals and micro organisms in an area along with non living components such as climate, soil, river and details.
सो so, यहाँ पर अब आप अगर बात करेंगे प्लांट्स एनिमल्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की तो ये क्या होते हैं? एक तरह से बायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं ठीक है? या जिन्हें हम कह सकते हैं कि लिविंग थिंग्स होती हैं। सो, ये क्या है? बायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स जैसे हमारे पास क्या हो गया? क्लाइमेट हो गया वेदर हो गया सॉइल हो गया रिवर हो गया ये सब क्या होता है? एबायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं। सो, हमारा इकोसिस्टम क्या हो गया? ये इन दोनों का यानी कि एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स का आपस में साथ में मिलजुल कर रहना तो उस चीज़ को हम बोलते हैं पूरे सिस्टम को इकोसिस्टम। सो, हमारे जो स्मॉलर इन साइज़ एनिमल्स हैं उनका क्या रोल है? उनका रोल है इन सब जो हमारा इकोसिस्टम है उसको मेंटेन करके रखना। सो, हम उनके भी इम्पोर्टेंस को नहीं भूल सकते हैं। सो I hope कि नेचुरल पार्क national park जो है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। national park में भी क्या होता है? एक्सटर्नल ग्रुप ऑफ़ पीपल की एंट्री जो है अलाउड नहीं है ग्रेजिंग अलाउड नहीं है हंटिंग अलाउड नहीं है। इन सब चीज़ों से जैसे कि आपने wildlife sanctuary पढ़ लिया, अब आपने national park भी पढ़ लिया सो आप लोगों को इससे पता चला होगा कि इन दोनों प्रोटेक्टेड एरियाज़ का कितना बड़ा इम्पोर्टेंस है, कितना रोल है in the terms of conservation of wild animals and plants. So अब हम करने जा रहे हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक। सो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है red data book. So red data book क्या होता है? एक तरह की बुक होती है जो कि रेड इन कलर होती है। सो, उसमें क्या होता है? सोर्स बुक होती है जिसमें हम क्या करते हैं? रिकॉर्ड रखे जाते हैं उन सभी एनिमल्स के जो एंडेंजर्ड है यानी कि जो एक्सटिंक्शन के लेवल पे हैं। तो red data book में क्या किया जाता है? उनको रिकॉर्ड रखा जाता है जो भी एनिमल्स एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। सो, ये क्या है? इंटरनेशनली मेंटेन करके रखी जाती है बाय एन ऑर्गेनाइजेशन। इंडिया ने भी अपनी मेंटेन की हुई है red data book जिसमें उन्होंने उसने अपने एक्सटिंक्शन के लेवल पर जो भी प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनका रिकॉर्ड जो है वो कर रखा है। सो, उसके बाद हम पढ़ेंगे कि migration क्या होता है। migration आप लोगों ने ऑलरेडी मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चों ने सुना भी होगा, जैसे कि आपने कहाँ सुना होगा migration सर्टिफिकेट। तो क्या होता है जब आप एक स्कूल से दूसरे स्कूल में चेंज करते हैं तो क्या चाहिए होता है आपको? migration सर्टिफिकेट होता है, चाहिए होता है। इसी तरह अगर हम बात करें कि आपके बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके पेरेंट्स क्या होते हैं, जॉब चेंज होती रहती है तो वो from one place to another place चले जाते हैं। तो आप क्या कर रहे हैं? migration कर रहे हैं। और क्यों जा रहे हैं? क्योंकि आपको नई जॉब में बेटर फैसिलिटी मिल रही है, अच्छी अर्निंग मिल रही है, तो आप अपनी सूटेबल कंडीशंस के लिए अपनी प्लेस को चेंज कर लेते हैं। तो that is called migration. So अब हम migration के टॉपिक में पढ़ेंगे कि माइग्रेटरी बर्ड्स, तो बर्ड्स करते हैं migration.
क्या होता है कि वो अपने अपने को बचाने के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए क्या करते हैं, वो पर्टिकुलर टाइम के लिए माइग्रेट हो जाते हैं। ओके, पर्टिकुलर टाइम के लिए ही क्यों होते हैं? क्योंकि जहाँ उनका नेचुरल हैबिटेट होता है वहाँ पर उन्हें क्लाइमेटिक कंडीशंस चेंज मिलती है जो कि उनके लिए सूटेबल नहीं है। सो वो अपने सर्वाइवल और अपनी प्रोटेक्शन के लिए दूसरी जगह जहाँ पर उन्हें ऐसा एनवायरनमेंट मिल रहा है जो उनके लिए सूटेबल है वहाँ चले जाते हैं। जैसे कि साइबेरियन क्रेन है या ग्रेटर फ्लेमिंगो है, ये क्या है, एक तरह से माइग्रेटेड बर्ड्स हैं। वो क्या करते हैं, अपना एग ले करने के लिए दूसरी वेदर कंडीशंस में चले जाते हैं जो उनके लिए सूटेबल है। कि ऐसा क्यों होता है, अब आपके मन में आएगा तो क्या होता है, जो उनका नेचुरल हैबिटेट होता है वो कुछ पर्टिकुलर टाइम में क्या हो जाता है, बहुत कोल्ड हो जाता है और इनहॉस्पिटेबल होता है उनके लिए। क्या हो जाता है, क्योंकि बहुत कोल्ड होने से वो ऐसे बर्ड्स हैं जिन्हें सूटेबल नहीं है उनकी कंडीशंस, वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस और हॉस्पिटेबिलिटी नहीं है वहाँ पर, तो वो क्या करते हैं, अपना migration कर लेते हैं फॉर लेइंग एग्स। बर्ड्स जो कि कवर करते हैं बहुत long distance to reach another land are known as migratory birds. अब आपके मन में आ रहा होगा माइग्रेटरी बर्ड्स क्या होते हैं, तो माइग्रेटरी बर्ड्स क्या होते हैं, बहुत सारे ऐसे बर्ड्स जो बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस कवर करते हैं और दूसरी जगह पे चले जाते हैं for particular time due to the climatic change, उन्हें हम कहते हैं migratory birds. So I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा आज की हमारी ये वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आप मुझे डीएम करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं Akhilpriya classes के नेम से। So thank you for watching this video.